नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। मौसम विभाग की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पश्चिमी विक्षोभ का फिर पड़ेगा असर, देश के इन राज्यों में बारिश की चेतावनी। 26 से 28 फरवरी के बीच कई जगह पर आंधी तूफान बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी। जी हाँ दोस्तों, आज 25 फरवरी से नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो जाएगा, जिसकी वजह से देश के कई राज्यों में 26 फरवरी से फिर बारिश का आगाज होगा। कई जगह पर बारिश के साथ ओले पड़ने की आशंका भी जाहिर की गई है। तो कौन-कौन से राज्यों में कैसा मौसम रहेगा, पूरी जानकारी आपको डिटेल से देंगे, तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा। उत्तर भारत के अधिकतर राज्यों में दिन के तापमान में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन रात में अभी भी हल्की सर्दी बनी हुई है। आईएमडी का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण देश भर के मौसम देश भर के मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक 25 से 27 फरवरी के बीच जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा समेत देश के कई राज्यों में बारिश के आसार हैं। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ को उत्तरी पाकिस्तान के ऊपर एक चक्रवाती परिसंचरण के रूप में देखा जाता है। वहीं राजस्थान के मध्य भागों और आसपास के इलाकों पर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। मराठवाड़ा और इससे जुड़े इलाकों पर भी एक चक्रवात बना हुआ है। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों के दौरान देश के कई राज्यों में आंधी तूफान के साथ बारिश की आशंका है। अगले 24 घंटों के दौरान सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी की संभावना है। वहीं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और हिमाचल प्रदेश के अलग-अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और कहीं-कहीं पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज आंधी तूफान चलने की संभावना है। इसके अलावा पूर्वी असम, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा, तटीय आंध्र प्रदेश और दक्षिणी छत्तीसगढ़ में हल्की बारिश की संभावना है। वहीं 24 घंटों के बाद मराठवाड़ा, विदर्भ और तेलंगाना के कुछ हिस्सों में भी हल्की बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएगी। कई जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान चलने की आशंका है। आईएमडी ने बताया कि राजस्थान में साइक्लो साइक्लोनिक ट्रफ बनने के कारण रविवार से दिल्ली एनसीआर में हल्के फुल्के बादल छाए रहेंगे। इसके साथ ही कहीं कहीं पर हल्की बूंदाबांदी भी हो सकती है। आने वाले तीन दिनों के दौरान राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार के मौसम में भी बदलाव आएगा। कई जगहों पर हल्की बारिश और कई जगहों पर आंधी तूफान के साथ जो है बारिश के साथ ओले गिरने की आशंका जाहिर की गई है। पहाड़ों पर बर्फबारी से फिर लौटेगी सर्दी, कई राज्यों में आएगा बड़ा बदलाव। बात करें कौन कौन से राज्यों में चेतावनी है, तो अभी असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा में तेज आंधी तूफान के साथ बारिश की आशंका है। इसके साथ ही मौसम विभाग के मुताबिक उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में लगातार बारिश के साथ बर्फबारी का दौर जारी रहेगा। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से राज्यों में कब बारिश होगी। तो इस वीडियो में आपको आगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, झारखंड समेत तमाम राज्यों के एक एक जिले की जानकारी मिलेगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बात करें यूपी की, यूपी के लोगों को परेशान कर सकती है पहाड़ों से आ रही बर्फीली हवाएं। बर्फीली हवाओं ने उत्तर प्रदेश में मौसम फिर से सर्द कर दिया है। एक बार को ये लगता था कि दोपहर की धूप वातावरण का टेम्परेचर बढ़ा सकती है, लेकिन अभी मौसम विभाग के मुताबिक 26 से 28 फरवरी के बीच उत्तर प्रदेश के 20 जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की चेतावनी जारी की गई है। दूसरी ओर कानपुर और आसपास के इलाकों में 27 फरवरी को हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। 26 फरवरी से लगातार हल्के बादल छाए रहने का भी अनुमान है। यह बर्फीली हवाएं तापमान में गिरावट ला रही है। आने वाले तीन दिनों के दौरान यूपी के कई हिस्सों में लगातार बारिश होगी। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के चित्रकूट, मिर्जापुर, प्रयागराज, सोनभद्र, बलिया, चंदौली, देवरिया, मऊ, झांसी, आजमगढ़, कौशाम्बी, बांदा, महोबा, फतेहपुर, हमीरपुर, वाराणसी और ललितपुर के कई हिस्सों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी के साथ बारिश की आशंका जाहिर की है। अगर बात करें मध्य प्रदेश के मौसम की, भोपाल, जबलपुर समेत आधे मध्य प्रदेश में ओले और बारिश की चेतावनी, कई जगहों पर आंधी तूफान को लेकर येलो अलर्ट जारी। मध्य प्रदेश में भोपाल, जबलपुर सहित आधे से ज़्यादा जिलों में आज से अगले तीन दिनों तक ओले और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। रीवा, सागर, शहडोल और नर्मदापुरम संभाग के जिले भी भीगेंगे। दूसरी ओर इंदौर, ग्वालियर और उज्जैन में मौसम साफ रहेगा। हालांकि दिन के टेम्परेचर में गिरावट होगी, तेज गर्मी से थोड़ी राहत मिलेगी। फरवरी के आखिरी सप्ताह में प्रदेश के 60 प्रतिशत हिस्से यानी कुल उनतीस जिलों में मौसम बदला रहेगा। रविवार को जबलपुर संभाग के अलावा नर्मदापुरम, इंदौर संभाग के कुछ जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। 26 और 27 फरवरी को प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में बारिश और ओले गिरने का अनुमान है। आईएमडी भोपाल के सीनियर वैज्ञानिक डॉक्टर वेद प्रकाश सिंह ने बताया कि प्रदेश में पश्चिम विक्षोभ और ट्रफ लाइन सक्रिय है। दक्षिण छत्तीसगढ़ में साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम एक्टिव है। इससे मध्य प्रदेश में बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है। बंगाल की खाड़ी के उत्तरी हिस्से में भी एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है। इससे रविवार से को मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्सों जबलपुर, नर्मदापुरम, दक्षिणी हिस्सों सागर, रीवा और शहडोल में नमी आएगी। 26 और 27 फरवरी को बारिश के साथ ओले गिर सकते हैं। आज जबलपुर संभाग के छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी समेत बैतूल, नर्मदापुरम और बुरहानपुर में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। 26 फरवरी को प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में सिस्टम का असर रहेगा। या दक्षिण पूर्वी हवाएं आएंगी, पूर्वोत्तर हवाएं भी रहेंगी, वे आपस में मिलेंगी और बारिश कराएंगी। इस दिन रीवा, जबलपुर, शहडोल, नर्मदापुरम, भोपाल, इंदौर संभाग के कुछ जिलों में बारिश हो सकती है। वहीं मंडला, डिंडोरी, नरसिंहपुर, अनूपपुर, जबलपुर, नर्मदापुरम, बैतूल, छिंदवाड़ा और सिवनी बालाघाट में ओले गिर सकते हैं। 27 फरवरी से सागर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा दमोह, जबलपुर, सिवनी, बालाघाट, मंडली, डिंडोरी, उमरिया, कटनी, शहडोल, सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज, गुना, अशोकनगर, विदिशा, नर्मदापुरम, रायसेन, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना और सतना में गरज चमक की स्थिति रहेगी। कई जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। इसके साथ ही दिल्ली, पंजाब, हरियाणा के कई हिस्सों में भी हल्की बारिश का दौर देखने को मिलेगा। कई जगह पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान के साथ 27 फरवरी से बारिश होगी। अगर बात करें मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान की, राजस्थान के हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, चूरू, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जयपुर में लगातार बादल छाए रहेंगे और 26 फरवरी से कहीं कहीं पर हल्की बूंदाबांदी होगी। आज भी राजस्थान के कई जिलों में बादल छाने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो 28 फरवरी तक लगातार मौसम में यह बदलाव चलता रहेगा। पंजाब, हरियाणा के कई हिस्सों में हल्की बारिश के साथ ओले भी गिर सकते हैं। असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा में लगातार अगले तीन दिनों तक बारिश के साथ बर्फबारी का दौर जारी रहने की आशंका है। वहीं मौसम विभाग की माने तो महाराष्ट्र, गुजरात, कोंकण, मराठवाड़ा के कई हिस्सों में पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखाई देगा और कई जगहों पर हल्की बारिश जो है वो 25 और 26 फरवरी से दिखाई देगी। इसके साथ ही मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के कई हिस्सों में बारिश की आशंका को देखते हुए चेतावनी दी गई है। बिहार के बेगूसराय, नवादा, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण एवं आसपास के कई हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। झारखंड के कई इलाकों में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। किसान भाइयों को भी सावधान रहने के लिए कहा गया है। तो देश के कई राज्यों के मौसम में कंटिन्यू बदलाव आएगा। आप कौन से राज्य से हैं, अपने राज्य का नाम लिख के कमेंट करें। आपके यहाँ की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँचाएंगे। इस वीडियो को आप लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। धन्यवाद।